मायभारत.gov.in पर रजिस्टर करें और विविन्न कारिकम के लिए साइन अप करें 31 अक्तूबर को पूर्वप्रधानमत्री स्रीमति इंद्रा गांधी जी की पुन्यक्ति धीपी है मैं उन्हें भी भावविनी स्रद्धांजरी अर्पित करता हूं मेरे परिवार्द्यनों हमारा स्वाहित्य लिटरेचर एक भारत थ्रेष्ट भारत की भावना को प्रगाड करने के सबसे बहतरिन माध्यमों से एक है मैं आपके साथ पमिन नाडू की गवरोशाली विरासत चे जुड़े दो बहुत ही प्रेरक प्रयासों को साजा करना चाहता हूं मुझे कमील की प्रसिद्ध लेखी का बहन शीवशंकरी जी के बारे में जानने का आउसर मिला है उन्होंने एक प्रोजेक्ट किया है नीट इंडिया फ्रू लिटरेचर इसका मतलब है साहित्य से देश को एक धागे में पिरोना और जोड़ना वे इस प्रोजेक्ट पर बीते सोला सालों से काम कर रही है इस प्रोजेक्ट के जरिये उन्होंने अठारा भारतिय भार्षाओं में लिखे साहित्य का अनुवात किया है उन्होंने कई बार कन्या कुमारी से कस्मिर तक और इमफाल से जेसल मेर तक देश भर में यात्राएं की ताकि अलग-अलग राज्यों के लेखकों और कव्यों के इंटर्यू कर सके शिव संकरी जी अलग-अलग जगहों पर अपनी यात्रा की प्रावेल कॉमेंटरी के साथ उन्हें पब्रीज किया है यह तमील और अंग्रेजी दोनों भाशाओं में हैं इस प्रोजेक्ट में चार बड़े वाल्यूम्स हैं और हर वाल्यूम भारत के अलग-अलग हिस्से क को समर्पीत है मुझे उनकी इस संकल्प शक्ति पर गर्व है शाथियों कन्या कुमारी के थिरू एके पेरुमल जी का काम भी बहुत प्रेदित करने वाला है उन्होंने तमिल नावू के यह जो स्टोरी टेलिंग ट्रेडिशन है उसको समरक्षित करने का सराहनिय काम किया है वे अपने इस मिशन में पिछले 40 सानों से जुटे हैं इसके लिए वे तमिल नावू के अलग-अलग हिस्सों में प्रावेल करते हैं और फॉक आर्ट फोरम्स को खोच कर उसे अपनी बुक का हिस्सा बनाते हैं आपको जानकर आश्चरे होगा कि उन्होंने अब तक ऐसी करीब सो किताबे लिख डाली है इसके अलावा पिरुमल जी का एक और भी पैशन है तमी नाडू के टेंपल करिस्टर के बारे में रिसर्च करना उन्हें बहुत पसंद है उन्होंने लेदर पपेट्स पर भी काफ कारों को हो रहा है शीवशंकरी जी और एक पिरुमल जी के प्रयास हर किसी के लिए एक मिसाल है भारत को अपनी संस्कृति को सुरक्षित करने वाले ऐसे हर प्रयास पर गर्व है जो हमारी राष्ट्रे एकता को मजबूती देने के साथ ही देश का नाम देश का मान सब मेरे परिवार जनों आने वाले 15 नवंबर को पूरा देश जन जातिय गवरव दिवस मनाएगा यह विशेस दिन भगवान बिर्शा मुंडा की जन्मजैंती से जुड़ा है भगवान बिर्शा मुंडा हम सब के रदय में बसे हैं सच्चा साहस क्या है और अपनी संकल्प श यह हम उनके जीवन से सिख सकते हैं उन्होंने विदेशी साथन को कभी स्विकार नहीं किया उन्होंने ऐसे समाज की परिकल्पना की थी जहां अन्याय के लिए कोई जगह नहीं थी वे चाहते थे कि हर व्यक्ति को सम्मान और समानता का जीवन मिले भगवान विर्शा मुंडा ने प्रकृति के साथ सद्वाव से रहना इस पर भी हमेशा जोड़ दिया आज भी हम देख सकते हैं कि हमारे आदिवासी भाइबहन प्रकृति की देखभाल और उसके समरक्षन के लिए हर तरह से समर्पित हैं हम सब के लिए हमारे आदिवासी भाइबहन का ये काम बहुत बड़ी प्रेर्णा है साथियों कल यानि तीस अक्तूबर को गोविन गुरुजी की पुन्यतिती भी है हमारे गुजरात और राजस्थान के आदिवासी और वंचीत समुधायों के जीवन में गोविन गुरुजी का बहुत विशेस माहत रहा है गोविन गुरुजी को भी मैं अपनी स्रधानली अर्पित करता हूँ नवंबर महिने में हम मानगण नर्शनहार की बरसी भी मनाते हैं मैं उस नर्शनहार में शहीत माभारती की सभी संतानों को नमन करता हूँ साथियों भारत वर्ष में आदिवासी योध्याओं का सम्रुत इतिहास रहा है इसी भारत भूमी प्रमहान इलका माजी ने अन्याय के खिलब बिंगुल फुका था इसी धर्ती से सिद्धो कहनू ने समानता के आवाज उठाई हमें गर्व है कि जन्योध्धा तंट्या भील ने हमारी धर्ती पर जन्म लिया हम शहीद वीर नारायंची को पूरी स्रद्धा के साथ याद करते हैं जो कठीन परिस्तितित्यों में अपने लोगों के साथ खड़े रहे वीर रामजी गोंड हो वीर गुंडा धूर हो भीमा नायक हो उनका साहस आज भी हमें प्रेरित करता है अलूरी सिताराम राजु ने आदिवासी भाई बहनों में जो अलग जगाई उसे देश आज भी याद करता है नौर्सिस में कियांग, नोबांग और रानी गायदीनल्यू जैसे स्वतंत्रता सेन्यानियों से भी हमें काफी प्रेर्णा मिलती है आदिवासी समाज से ही देश को राज मोहीनी देवी और रानी कमलापती जैसे विरांगना ही मिली देश इस समय आदिवासी समाज को प्रेणा देने वाली रानी दुरगावती जी की पांच सो भी जैंती मना रही है मैं आशा करता हूं कि देश के अधिक से अधिक युवाँ अपने ख्षेत्र की आदिवासी विवितियों के बारे में जानेंगे और उनसे प्रेना लेंगे देश अपने आदिवासी समाज का कृतग्य हैं जिन्होंने राश के स्वाभिमान और उत्थान को हमेशा सर्वों पर ही रखा है मेरे प्यारे देश वास्यों योहारों के इस मौसम में इस समय देश में स्पोर्स का भी पर्चम लहरा रहा है फश्म के पीछ दिनों एश्यन गेम्ट के बाद पहरा एश्यन गेम्पमें भी भारतिये खिलाडियों ने जबरजस्क कामियाबी हैं इन खेलहों में भारत ने 1111 मिडल जीत कर एक नएक इतियास रद्दिए मैं पारा एशियन गेम्स में हिस्से लाने वाले सबी एथलेट्स को बहुत-बहुत बधाई देता हूं चाथियों मैं आपका ध्यान Special Olympics World Summer Games की और भी ले जाना चाहता हूं इसका आयोजन बर्लीन में हुआ था यह प्रतियोगीता हमारे intellectual disabilities वाले एथलेटों की अध्भूत क्षमता को सामने लाती है इस प्रतियोगीता में भारती दल ने 75 गोल मेडल सहीत 200 पतक जीते है रोलर स्केटिंग हो बीच वालीबॉल हो फुटबॉल हो या लोन टेनिस भारतिये खिलाणियों ने मेडल्स की जड़ी लगा दी इन पतक विजयताओं की लाइब जर्नी काफी इंस्पाइरिंग रही है हर्याना के रणवीर सैनी ने गोल्फ में गोल मेडल जिता है बचपन से ही आटीजम से जूज रहे रणवीर के लिए कोई भी चुनो दी गोल्फ को लेकर उनके जुनून को कम नहीं कर पाई उनकी मा तो यहां तक कहती है कि रणवीर की वजह से परिवार में आज सब गोल्फर बन गए हैं पुडवी चेरी के 16 साल के टी विशाल ने चार मेडल जीते हैं गोवा की सिया सरोदे ने पावर लिप्टिंग में दो गोल्ड मेडल सहीद चार पदक अपने नाम किये